खोल दो पंख मेरा, खोल दो पंख मेरा, कहता है परिंदा कि अभी उड़ान बाकी है और ज़मीन नहीं है मंजिल मेरी, अभी तो पूरा आसमान बाकी है। हेलो परिंदों, कैसे हो आप लोग? आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों की पढ़ाई बहुत ही ज़्यादा अच्छी चल रही होगी। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो हमारा जैव विविधता था, है ना, जैव विविधता एवं संरक्षण, उस चैप्टर को हम लोगों ने ना बिल्कुल तोड़ तोड़ के पढ़ा है, बहुत अच्छे तरीके से पढ़ के रखा है। जैव विविधता एवं संरक्षण, जीवों में कितने प्रकार की विविधताएं पाई जाती हैं और उन जीवों को संरक्षित कैसे करते हैं, कितना डाटा हमने याद किया, टोटल हमने पूरा एनसीईआरटी पढ़ा। यदि आप नए स्टूडेंट हैं और अभी तक आपने जैव विविधता एवं संरक्षण का फुल वीडियो नहीं देखा है तो आप लोग जाइए उस चैप्टर को खत्म करिए भैया, आप बहुत देर कर चुके हैं। class 12th biology नाम से एक playlist है, वहीं पे सारे वीडियोज अपलोड हैं, ठीक है। आप लोग जाओ वहां पर देखो, जल्दी से पढ़ो, खत्म करो बायोलॉजी, ठीक है। class 12th biology के सभी वीडियोज वहां पर अपलोड है। आज हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं जैव विविधता एवं संरक्षण के सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न जो हैं, आपके जो बहुविकल्पी प्रश्न हैं उनके बारे में देखेंगे, जिनकी संभावना बहुत ढेर सारी रहती है कि वो बोर्ड एग्जाम में आते हैं, ठीक है। तो हम उन चीज़ों को देखने वाले हैं और साथ ही जो आपका नीट लेवल है उसको भी हम लोग कंप्लीट करते हैं, ठीक है। तो आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, यानी कि जैव विविधता एवं संरक्षण के सभी क्वेश्चंस को पढ़ने वाले हैं, ठीक है। और यदि आपने अभी तक class 12th biology के मोस्ट Important questions नहीं देखे हो ना, तो यार सच में आप लोग बहुत लेट हो। आपसे ज़्यादा लेट ना मैं, मैं, मैं सोच ही नहीं सकता कोई और हो सकता है, इतना लेट हो। जल्दी से जाओ चैनल पर, ठीक है। class 12th biology important question एक playlist है, वहां पर जाकर के सारे Important questions को देखो, ठीक है। चलो तो अब हम लोग बिना देर के हुए स्टार्ट करते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ बता दूं कि हमारा एक सेकंड चैनल है और उस चैनल का नाम है बायो अमन मोटिवेशन। आप लोग पढ़ते पढ़ते बोर हो जाते हो, थोड़ा सा आप लोगों को मोटिवेट करने के लिए, थोड़ा सा आप लोगों को जानकारी देने के लिए, थोड़ा सा आप लोगों को बताने के लिए हम लोगों ने एक चैनल लाए हैं और उस चैनल का नाम है बायो अमन मोटिवेशन। उसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन मतलब डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दी गई है, आप लोग वहां पर जा कर के देख सकते हैं, ठीक है। तो और कोई जानकारी तो आपको देना नहीं था, देना था क्या? और, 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 और तो मेरे को और कुछ नहीं याद आ रहा, बाकी वीडियो में बता दूंगा, ठीक है। तो चलो अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे अब स्लाइड लग चुकी है और स्लाइड का हमारा है पहला क्वेश्चन। क्या है पहला क्वेश्चन? ये पहला क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है? पहला क्वेश्चन बड़ा सिंपल सा है कि विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, ये 2020 में पूछा गया है और ये आपके जर्नल नॉलेज के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? इसमें चार ऑप्शन दे रखे हैं, सितंबर, जुलाई, मार्च, जून। बताइए। विश्व पर्यावरण दिवस आपका पाँच जून को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? पाँच जून को। अब नीचे कमेंट बॉक्स में ये कमेंट करके बताओ कि पाँच जून को किसका बर्थडे है, ठीक है। नीचे कमेंट बॉक्स में जल्दी से कमेंट करो, ठीक है ना। चलो, तो विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया गया? पाँच जून, विश्व पर्यावरण दिवस। देखो, पर्यावरण में सभी चीज़ों को सुरक्षित रखना चाहिए, है ना, सभी चीज़ों को सुरक्षित रखना चाहिए, उसके लिए पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, ठीक है। चलिए हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, हम्म, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गैंडों के लिए, किनके लिए? गैंडों के लिए प्रसिद्ध वन्य जंतु शरण स्थल है, यानी कि जो गैंडे रहते हैं वो कहाँ पे रहते हैं ज़्यादा, और वो कहाँ पे रहने के साथ जहाँ रहते हैं वो एक प्रसिद्ध जगह है, ठीक है। पहला कॉर्बेट पार्क उत्तराखंड में है, कान्हा मध्य प्रदेश में है, काजीरंगा असम में है और पेरू, ए, पेरिगारू केरल में है, ठीक है। ये जंतु शरण स्थल है, यहाँ पे जंतु क्या होते हैं, रहते हैं। तो जो बच्चे गैंडे होते हैं, गैंडा, गैंडे, गैंडो है ना, जितने भी हैं मेल फीमेल जो भी है वो सब रहते हैं असम में। कहाँ रहते हैं? असम में। असम में कौन सा है? काजीरंगा। कौन सा? काजीरंगा। सही आंसर क्या है इसका? ग नंबर इसका सही आंसर है। यानी कि जो गैंडों के लिए प्रसिद्ध वन है वो है काजीरंगा नेशनल पार्क, ठीक है। चलिए अब आइए तीसरा क्वेश्चन की तरफ। तीसरा क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं हमसे? हमसे तीसरा क्वेश्चन पूछ रहा है कि राष्ट्रीय कॉर्बेट पार्क स्थित है। राष्ट्रीय कॉर्बेट पार्क जो है, या इसको बोल सकते हैं जिम पार्क, राष्ट्रीय कॉर्बेट पार्क स्थित है। तो राष्ट्रीय कॉर्बेट पार्क कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश में, दिल्ली में, राजस्थान में। बताओ, एक ऑप्शन जुट रहा है उत्तराखंड में। तो राष्ट्रीय कॉर्बेट पार्क कहाँ पे स्थित है? राष्ट्रीय कॉर्बेट पार्क स्थित है बच्चे उत्तराखंड में, ठीक है। उत्तराखंड से कई बच्चे होंगे। देखो उत्तराखंड वाले बच्चों को मैं एक स्कोप बता दूं, स्कोप क्या बता दूं मैं आप लोगों को, यूट्यूब का, ठीक है। उत्तराखंड से आप बिलोंग करते हैं तो आपकी जगह पर अच्छी अच्छी जगह होंगी, ठीक है। क्या होंगी? आपके आसपास अच्छी अच्छी जगह होंगी, ठीक है। घूमने की जगह होगी, क्या होगी? घूमने की जगह होगी। अब आपके पास अच्छी अच्छी जगह घूमने की जगह, तो आप ब्लॉगिंग कर सकते हो, आप ब्लॉग बना सकते हो, ठीक है। आप एक मोबाइल लीजिए, अपना जो भी मोबाइल है उस मोबाइल से आप ब्लॉग बनाना शुरू कीजिए और यूट्यूब पर एक चैनल बनाइए।
ठीक है, यूट्यूब पर एक चैनल बनाइए और उस पर ब्लॉग बनाइए और उसके वीडियोस डालिए, लोगों को बताइए कि भैया उत्तराखंड में ये है, उत्तराखंड में वो है, ऐसे ऐसे होता है, ठीक है। लोग जानने का प्रयास करते हैं। इस, इस, इस टाइम का ना ब्लॉगिंग बहुत ट्रेंडिंग पे चल रहा है, ठीक है। तो आप लोग ब्लॉगिंग कर सकते हैं अगर आप एक कैरियर लेना चाहें तो, ठीक है, यूट्यूब एज अ कैरियर। चलिए चौथा, चौ-, चौथा नंबर क्या पूछ रहा है क्वेश्चन? क्वेश्चन पूछ रहा है कि वन संरक्षण हेतु चिपको आंदोलन चलाया गया। भैया ये क्वेश्चन छूटना नहीं चाहिए किसी से कि वन संरक्षण हेतु चिपको आंदोलन चलाया गया। वन संरक्षण हेतु जो चिपको आंदोलन चलाया गया था वो कहाँ से चलाया गया? वो चलाया गया था उत्तराखंड में। कहाँ पे? उत्तराखंड में। इसका मतलब इसके चारों ऑप्शन को देखना भी नहीं है, ठीक है। वन्य जो संरक्षण है, वन्य संरक्षण के लिए जो चिपको आंदोलन था वो कहाँ पे चलाया गया था? वो चलाया गया था हमारा उत्तराखंड में। क्या दिक्कत इसमें? नहीं, अरे हटा दो इसे, कोई बात नहीं, ठीक है। तो ये चिपको आंदोलन कहाँ चला गया? उत्तराखंड में चला गया, ठीक है। ये क्लियर है, यहाँ पे कोई दिक्कत तो नहीं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ, इससे क्वेश्चन मैं पूछ लो, पूछ लो आपसे, चिपको आंदोलन कौन चलाया था ये बताओ। चिल्ला चिल्ला के बताया था चिपको आंदोलन किसने चलाया था? विष्णु ये सब कुछ कर दिया, बता बता बता, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ। अब कमेंट नहीं किया ना तो सच में तुम्हें बहुत पीटूंगा। चलो, भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है, भारत का प्रथम, भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, काजीरंगा, फिर कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान। बताओ, ये सब तो एक दूसरे से मेल खाता है, कैसे समझ पाएंगे कि भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन है? बताओ। अच्छा इसमें बताओ, दूध सबसे पहले था कि काजीरंगा था कि कार्बेट था कि कान्हा था? कान्हा जी थे। तो सबसे पहले पृथ्वी पर कौन आए? कान्हा जी आए, है ना। ट्रिक लगाओ, कान्हा जी आए तो सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन है? कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। ये आंसर इसका सही हो गया। क्या हो गया? घ नंबर इसका सही हो गया। लगा दो खटाक से, नंबर ले लो, है ना। चलो अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या है? ये बहुत, इसमें बहुत दिक्कत हो जाती है यार, एक सेकंड ना, क्या दिक्कत हो गई। चलो अगला क्वेश्चन है, छह नंबर क्वेश्चन है कि भारत में टाइगर प्रोजेक्ट के अंतर्गत टाइगर रिजर्व की संख्या है। जो टाइगर प्रोजेक्ट चलाया गया था भारत में, उसके अंतर्गत जो टाइगर रिजर्व बनाए गए थे उनकी कितनी संख्या है? ठीक है, तो उनकी संख्या है 16 से अधिक। ठीक है, भारत में क्या है, 16 से अधिक आज टाइगर, टाइगर रिजर्व पाए गए हैं। ठीक है, 10-12 नहीं, 13-14 बिल्कुल नहीं, 15-16 कभी नहीं। ठीक है, ये हुआ। चलिए भैया, इसे स्वाइप अप करना पड़ता है ना। चलिए 17 नंबर क्वेश्चन, सात नंबर क्वेश्चन क्या बोलते हैं आपसे, प्राकृतिक वास स्थान में जीवों का संरक्षण कहलाता है। प्राकृतिक वास स्थान मतलब वो उसी वास स्थान में रहेंगे जहां पर जीव, जहां पर जीव रह रहा है, ठीक है, रह रहा है उसी स्थान पे वो रहेगा और उसी स्थान पर उस जीव का क्या किया जा रहा है, उसी स्थान पर उस जीव का संरक्षण किया जा रहा है। क्या कहलाता है? उत्थानीय संरक्षण, स्वस्थानीय संरक्षण, कि दोनों, कि इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं, इनमें से दोनों, ये भी नहीं कहला जा सके, कहला जाएगा। प्राकृतिक वास में यदि जीवों का संरक्षण किया जाता है तो क्या कहलाता है? वो कहलाता है आपका खा नंबर, ठीक है, स्वस्थानीय संरक्षण। स्वस्थानीय संरक्षण यानी कि इन सिटू कंजर्वेशन कहलाता है, ठीक है, क्या कहलाता है? स्वस्थानीय संरक्षण कहलाता है, इन सिटू कंजर्वेशन यानी कि उसी के स्थान पर रह के उसको संरक्षित करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आइए कि आठ नंबर क्वेश्चन क्या बोलता है, राष्ट्रीय वन जीवन अधिनियम पारित हुआ था। राष्ट्रीय वन जीवन अधिनियम कब पारित हुआ था? 1972 में, 1974 में, 1976 में, 1978 में। तो देखो जो राष्ट्रीय उद्यान है, ठीक है, राष्ट्रीय वन जीवन अधिनियम है, वो पारित हुआ था बहत्तर में, 1972 में, ठीक है। बहुत आपको ये फंसाने का प्रयास करेगा, ये क्वेश्चन ऐसा ही है फंसाने वाला, ठीक है। ये क्वेश्चन आपको बहुत फंसाने का प्रयास करेगा, ये बताएगा, वो बताएगा, ऐसे बताएगा, वैसे बताएगा, फंसना नहीं भैया। 1972 एक डेट याद होनी चाहिए कि राष्ट्रीय वन जीवन अधिनियम कब पारित हुआ, ये वन जीवन अधिनियम पारित हुआ 1972 में, ठीक है। चलिए अब आइए 9 नंबर क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, ये क्या है, इसका तो दिक्कत हो गई, चलो नहीं, नहीं देख पाओगे तुम लोग, है ना। चलो, उत्तर प्रदेश का राज्य पक्षी कौन है? मोर, कबूतर, गौरैया, सारस। बताइए उत्तर प्रदेश का राज्य पक्षी कौन है? मोर तो हो ही नहीं सकता, है ना, उत्तर प्रदेश का, वो तो भारत का है। फिर कबूतर हो ही नहीं सकता, है ना, शांत का प्रतीक माना जाता है। गौरैया, सारस, सारस बच रहा है ऑप्शन, सारस। तो उत्तर प्रदेश का राज्य पक्षी क्या है? वो है सारस। क्या होना है बच्चे? सारस है, सारस, सारस चाचा, है ना। चलो आ जाओ 10 नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन में बहुत ढेर सारे क्वेश्चन करने वाले हैं, ठीक है, परेशान नहीं होना, फ्रस्ट्रेट नहीं होना। अपन लोग देखो, जब तक मैं हूं ना, कौन, जब तक तुम लोगों का बड़ा भाई भाई अमन है ना, तब तक जिंदगी में कभी परेशान मत होना, जिंदगी में ना कभी भी उदास मत होना, जिंदगी में कभी भी ना हार मत मानना। हमेशा याद रखना तुम लोगों का बड़ा भाई ना bioaman है, और जब परेशान होना ना तो चुपचाप यहाँ से जाना इंस्टाग्राम पर, और इंस्टाग्राम पर मेरा मोबाइल नंबर दिया है, मेरा पर्सनल नंबर शेयर किया गया है, ठीक है। वहाँ से लेना, बहुत फ्रस्ट्रेट हो जाना, मेरे को कॉल कर लेना, मैं तुमसे तुरंत बात करूँगा, ठीक है ना। लेकिन परेशान नहीं होना है, पढ़ाई लगातार करती रहनी, करते रहना है, ठीक है। कॉल करना है, और कॉल आप कब करोगे? सात बजे के बाद, ठीक है, शाम को। आप शाम को सात बजे के बाद कॉल करिए, अपनी समस्याओं को बताइएगा, ठीक है। याद रखना, तुम लोगों का बड़ा भाई है भी, ठीक है। देखो, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय जैव विविधता तप्त स्थल नहीं है? यानी कि कौन सा पूछ रहा है कि भारतीय जैव विविधता, जैव विविधता तप्त स्थल, जहां पर भारतीय जैव विविधता, भारतीयों में जो भारत की जो जैव विविधता है वो नहीं है, ठीक है, पूछ रहा है। तो सबसे पहले इसमें चार ऑप्शन दे रखे हैं, ठीक है। तो देखो, जो इंडो वर्मा है ये तो भैया भारतीय जैव विविधता का तप्त स्थल है, ठीक है। पूर्वी हिमालय, पूर्वी हिमालय ये भी है। पश्चिमी घाट एवं श्रीलंका, पश्चिमी घाट में भैया भारत के आसपास है, इसमें भी भारतीय जैव विविधता है। बचता क्या है? ये मेडागास्कर एवं हिंद महासागर, थोड़ा सा दूर पड़ता है यार, यही नहीं है एग्जैक्ट, एग्जैक्ट ये सही है, घ नंबर इसका सही आंसर, ठीक है। मेडागास्कर एवं हिंद महासागर द्वीप ये भारतीय जैव विविधता का तप्त स्थल नहीं है, ठीक है। बाकी इन तीनों में क्या होगा? इन तीनों में भारतीय जैव विविधता का, भारतीय जैव विविधता का तप्त स्थल है ये, ठीक है। चलिए इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन क्या बोलते हैं हमें कि निम्न में से कौन भारत का राष्ट्रीय पशु नहीं है? इसमें से पूछ रहा है कि कौन भारत का राष्ट्रीय पशु नहीं है। भैया हाथी राष्ट्रीय पशु है, भालू है, राष्ट्रीय पशु है, सॉरी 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 नहीं है पूछ रहा, मैं नहीं है बोल दिया था, मैं बोल दिया नहीं, ठीक है, जबकि गलत है। कान पकड़ के यार माफी मांगते तुम लोग से। क्वेश्चन फिर से पढ़ो, निम्न में से कौन भारत का राष्ट्रीय पशु है? हाथी राष्ट्रीय पशु है का? है ना? नहीं है। भालू है का? भालू चाचा, भालू भालू है जैसे तुम लोग की शकल का भालू है क्या? नहीं है। हिरण नहीं है। भैया जो भारत का राष्ट्रीय पशु है, बचपन से पढ़ते आ रहे हो, कक्षा नाइन्थ से कक्षा टेंथ, अरे यार टेंथ तो मैं बहुत बता दिया, तुम जब फर्स्ट में थे ना, सेकंड में थे ना, तब से पढ़ते आ रहे हो। भारतीय भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? वो है टाइगर, बाघ है, ठीक है। राष्ट्रीय पशु बाघ हो गया। फिर राष्ट्रीय पक्षी क्या हुआ? राष्ट्रीय पक्षी मोर हो गया, है ना। चलो ये तो पढ़ते आ रहे हो यार बचपन से आप लोग। चलो फिर आता है बारह नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन बारह नंबर क्या बोलता है कि एशियाई शेरों के लिए क्या है, एशियाई शेरों के लिए एकमात्र प्राकृतिक वास गिर राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। ठीक है, कि एशियाई शेरों के लिए एकमात्र प्राकृतिक वास स्थान जो गिर राष्ट्रीय उद्यान है, ठीक है, कौन सा वास स्थान? गिर राष्ट्र राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे स्थित है भैया? राष्ट्रीय जो गिर राष्ट्रीय उद्यान है इसको स्थित किया गया है गुजरात के अंदर। ठीक है, उत्तराखंड के अंदर नहीं, राजस्थान के अंदर नहीं, मध्य प्रदेश बिल्कुल नहीं, कहाँ पे स्थित किया गया है? गुजरात के अंदर। ठीक है, तो यदि आप गुजरात से हो ना तो भी आप ब्लॉगिंग कर सकते हो, आप यूट्यूब पर आकर के ब्लॉग बना सकते हो। ठीक है, यूट्यूब पर आओ, एक चैनल चलाओ आराम से, ठीक है, छोटा सा चैनल। फिर यूट्यूब देखो, पता है यूट्यूब एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, है ना, बहुत बड़ा एक प्लेटफॉर्म है, और यहाँ पर आकर के आप ना पैसे भी कमा सकते हो, आपके सोर्स ऑफ अर्निंग भी हो सकती है। ठीक है, तो इसको याद रखना। कौन सा है इसका सही आंसर? गुजरात है। ठीक, चलिए आगे देखें। आगे है हमारा तेरह नंबर क्वेश्चन। तेरह नंबर क्वेश्चन क्या बोलता है कि धाना घाना राष्ट्रीय उद्यान किस प्रदेश में स्थिति है? ठीक है, जो घाना राष्ट्रीय उद्यान है, घाना अजीब नाम है, घाना मतलब है घन। ठीक है, देखो हाँ इसको निकालो, घाना मतलब है घन। घन का जो रंग होता है वो कैसा होता है? वो होता है रेत के जैसा। ठीक है, घन का रंग होता है रेत के जैसा। और रेत कहाँ पाई जाती है? पाई जाती है राजस्थान में। सिक्किम में घाना राष्ट्रीय उद्यान नहीं, असम में नहीं, उत्तराखंड में नहीं, कहाँ पाई गई? राजस्थान में। तो इसका सही आंसर क्या है? सही आंसर इसका ग नंबर। ठीक है, तो घाना राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पाया गया? याद हो गया ना। अब कभी इस चीज को भूलोगे भूलोगे तो नहीं। अगर पूछा जाए आपसे कि घाना राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पाया गया तो आप सीधे जवाब दोगे राजस्थान। बताओ दोगे कि नहीं दोगे? चलो आगे देखें, अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर चौदह। चौदह है, निम्नलिखित में से क्या बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्तनी संकटग्रस्त नहीं है? ठीक है, क्या पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्तनी पूछ रहा है, स्तनी कौन सा स्तनी है और वो संकटग्रस्त नहीं है। ठीक है, तो देखो जो लाल पांडा भैया संकटग्रस्त है, ठीक है, फिर कस्तूरी मृग ये भी संकटग्रस्त है, भारतीय बब्बर शेर ये भी संकटग्रस्त है, लेकिन जो नील गाय हैं, नील गाय ये संकटग्रस्त जीव नहीं है। ठीक है, इन पर कोई संकट वगैरह ज्यादा नहीं है। ठीक है, ये संकटग्रस्त नहीं, ये आराम से रहती हैं। ठीक है, ऐस की जिंदगी इन लोगों की। बाकी इन लोगों के लाल पांडा वांडा तो बिल्कुल है ना खत्म ही हो गए, मतलब बोलना नहीं चाहिए लेकिन हाँ सच में यार, सच में ऐसा ही हो गया। चलो पांचवा नंबर क्या है? काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? कि काजीरंगा भारत, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो है वो भारत के किस राज्य में उपस्थित है? भारत के किस राज्य में? अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ? महाराष्ट्र में, कभी नहीं गुजरात, कभी नहीं पंजाब में, कोई हो ही नहीं सकता, मतलब कोई कंफर्म कहीं नहीं हो ही नहीं सकता, ठीक है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ? वो स्थित है असम के अंदर, ठीक है। तो असम वाले क्या करोगे? काजीरंगा का एक वीडियो बनाओगे, जो भी बच्चे मुझे असम से देख रहे हैं काजीरंगा का एक वीडियो बना के मेरे पास शेयर करेंगे, ठीक है। चलो शेयर कैसे करोगे? इंस्टाग्राम पे जाकर के नंबर ले लेना आप लोग, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आपको बता दें कि यदि आप biology class 12th का अभी आप लोग फुल चैप्टर वीडियो नहीं देखे हैं ना, ठीक है, फुल चैप्टर वीडियो, तो आप लोग जाइए, आप लोग बहुत लेट हैं, ठीक है। फुल चैप्टर वीडियो पढ़ा दिया गया है और वो चैनल की Playlist पर अपलोड है। वो वीडियो आपको कहाँ मिलेगा? वो वीडियो मिलेगा आपको Playlist पर, ठीक है। biology class 12th का वन शॉट वीडियो भी आ चुका है, ठीक है। कौन सा? One shot video, one shot video भी चैनल पर अपलोड है, ठीक है, आप लोग जाकर के वहाँ पे देख सकते हैं। चलो ये है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? 2017 के अंदर पूछा गया था सवाल। हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। बताइए जो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान है, दुधवा नेशनल पार्क जो है वो स्थित है उत्तर प्रदेश में, है ना। लखीमपुर खीरी ऐसे कुछ करके है, है ना, उधर ही है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। मैं किसी दिन घूमने जाऊंगा, कहाँ पे? मैं किसी दिन यहाँ पे घूमने जाऊंगा तो यहाँ का एक मैं वीडियो बनाऊंगा। क्या बनाऊंगा? वीडियो। और उस वीडियो को एक चैनल है हमारा, आप लोगों का ही है, और उस चैनल का नाम है बायोअमन ब्लॉग्स, ठीक है। और उस वीडियो को उस बायोअमन ब्लॉग्स पर मैं अपलोड करके आप लोग को दिखाऊंगा, ठीक है। चलिए ये कंफर्म हो गया आपका। अब कौन सा क्वेश्चन बचा हम लोगों के पास? अब बचा हम लोगों का सत्रह नंबर क्वेश्चन, ठीक है। सत्रह नंबर क्वेश्चन क्या है? सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि भारत में अभ्यारण्यों की कुल संख्या कितनी है? भारत में जो भी अभ्यारण्य है उनकी कुल संख्या कितनी है? वो संख्या है पाँच सौ सैंतीस। ये डाटा है, ये रिकॉर्ड है, ठीक है। और ये रिकॉर्ड कौन बताता है? वो बताता है हमारा NCERT में लिख रखा है, ठीक है, NCERT में मेंशन है, तो भैया हम वही याद करेंगे। पाँच सौ सैंतीस है। भारत में कुल कितने अभ्यारण्य हैं? पाँच सौ सैंतीस, लेकिन अभी हाल ही में इनकी कुछ संख्या बढ़ा दी गई है, ठीक है। चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन क्या बोलता है? अठारह नंबर क्वेश्चन बोलता है कि भारत में क्या बोलता है? भारत में जैवमंडल, ठीक है, क्या है कि भारत में जैवमंडल सुरक्षित क्षेत्र परियोजना शुरू हुई।
या इसकी परियोजना कब प्रारंभ हुई? भारत में जैवमंडल सुरक्षित क्षेत्र परियोजना प्रारंभ हुई कब? उन्नीस सौ चौरासी के अंदर, उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ सत्तासी। भैया चार पाँच छः सात, मतलब सीरियल से लगा दिए हैं, सीरियल से लगा दिए तो हमको भ्रमित कर लोगे का? हाँ, तो हमको भ्रमित कर लोगे, कभी नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो भारत में जैवमंडल सुरक्षित योजना की कब हुई? उन्नीस सौ छियासी में। कब? उन्नीस सौ छियासी के अंदर हुई। चलिए अब है हमारा लास्ट क्वेश्चन। लास्ट क्वेश्चन क्या बोलता है कि जीवों के अस्तित्व को सबसे बड़े खतरे का कारण है, ठीक है। जीवों का जो अस्तित्व है उसमें सबसे ज्यादा खतरा किस चीज का मंडरा रहा है? सबसे ज्यादा खतरा किसका है? मरुस्थलीकरण का है कि ज्यादा मरुस्थल हो जाएगा, हैं? फिर क्या वनों का कटाव का है? इनमें से कोई नहीं है, विकिरण है, रेडिएशन है। तो सबसे ज्यादा जो खतरा आ रहा है ना जीवों के अस्तित्व का, वो आ रहा है रेडिएशन के द्वारा, विकिरण के द्वारा। मरुस्थलीकरण नहीं, वनों के कटाव से कोई खास नहीं, इनमें से कोई नहीं, बिल्कुल नहीं। विकिरण के द्वारा क्या हो रहा है, जीवों के अस्तित्व का ना सबसे बड़ा खतरा मंडरा रहा है, ठीक है। तो फाइनली यहीं पर आपका आज का वीडियो, आज का लेक्चर आपका खत्म हुआ, यानी कि जीव जैव विविधता एवं संरक्षण, biodiversity and conservation के जो मोस्ट Important questions थे वो आपके यहीं पर खत्म हो गए हैं, ठीक है। तो फाइनली अब हम लोग वीडियो, वीडियो को हम लोग ख़त्म करेंगे, ठीक है। तो आप लोग जाइएगा, playlist चेक करिएगा, पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए। Wish you all the best, thank you.